अस्सलाम वालेकुम। ये सॉफ्ट और फ्लफ़ी ब्रेड मैंने गैस पे बनाई है। घर में बनाई हुई ब्रेड बाज़ार के ब्रेड से सस्ती भी पड़ती है और हेल्दी भी होती है, किसी तरीके के कोई प्रिजर्वेटिव नहीं होते हैं। ये मैंने atta bread बनाई है। अगर आप भी बनाना चाहते हैं बहुत थोड़े इंग्रेडिएंट के साथ बहुत इजीली, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ख़मीर को एक्टिवेट करेंगे। एक कप नीम गर्म दूध है, उसमें वन टेबल स्पून मैंने चीनी डाली है और वन टीस्पून ड्राई ईस्ट लिया है। इसको मिक्स करेंगे और 10 मिनट तक ढक के छोड़ेंगे एक्टिवेट होने के लिए। हल्का सा फूल जाएगा ख़मीर। हमेशा ताज़ा ईस्ट लें और ईस्ट को फ्रिज में रखें, शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अगर ईस्ट सही नहीं होगा तो ब्रेड आपकी सही नहीं बनेगी। देखिए हल्का सा फूल गया है, बिल्कुल इसी तरह से करना है ताकि ख़मीर एक्टिवेट हो जाए। अगर एक्टिवेट ना हो तो समझ लीजिए कि आपका ख़मीर अच्छा नहीं है। इसमें हम आटा डालेंगे। पहले मैं एक कप आटा डाल के मिक्स कर रही हूँ। अब इसमें हाफ़ कप और आटा डालूँगी। डेढ़ कप आटे की ज़रूरत होगी। इसमें हम हाफ़ टी स्पून नमक मिक्स करेंगे और इसको हाथों से गूँध लेंगे। गूँधना भी नहीं है, बस अच्छे से मिक्स करके और फूलने के लिए रख देना है। देखिए इकट्ठा कर लिया मैंने इन्हें। अब इसमें वन टेबल स्पून के करीब ऑयल मिला रही हूँ। आप कोई कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। मैंने जैतून का तेल लिया है। देखिए मिक्स कर लिया है। अब इस पर हल्का सा ऊपर ऑयल लगा के ढक करके एक घंटे के लिए छोड़ दूँगी। अगर गर्मियों का मौसम है तो थोड़ा जल्दी ही हो जाता है। अब इसको ढक के छोड़ देते हैं एक घंटे के लिए। एक घंटा हो चुका है, खोल के देख लेते हैं। आटा डबल हो गया है। अब इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और स्लेब पर थोड़ा सा ऑयल लगा के मैं इसे ब्रेड का शेप दे दूँगी। देखें बिल्कुल इस तरह से आटे को बढ़ा लें और फोल्ड करते हुए ब्रेड का शेप दे दें, बिल्कुल इस तरीके से। अब इसको ऑयल से ग्रीस किए हुए बेकिंग मोल्ड में डाल के ढक करके 40 मिनट तक छोड़ दूँगी फूलने के लिए। जस्ट डबल हो जाएगी तब हम इसको करेंगे। मैंने इसे 40 मिनट तक रखा था, गर्मी का मौसम है तो आधे घंटे में हो जाता है। ऊपर हल्का सा दूध लगाएंगे, अच्छी तरह से बराबर लगा दें और इसके बाद थोड़े से तिल स्प्रिंकल करेंगे, इससे बहुत अच्छा लगता है। मैंने एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी थी। अब हम इस कढ़ाई में मोल्ड को रखेंगे। हमने इसे प्री हीट कर लिया है 10 मिनट तक ढक के। फिर ऊपर से ढक्कन लगाएंगे अच्छी तरीके से और बेक करेंगे। आंच को मैंने मीडियम से लो के बीच में रखा हुआ है। 20 से 25 मिनट में ये ब्रेड तैयार हो जाती है। देखिए हमारी ब्रेड हो चुकी है।
अब हम इसको निकाल लेंगे और पूरी तरह ठंडा होने के बाद हम इसे काटेंगे। आप माइक्रोवेव oven में भी इसको बना सकते हैं। प्री हीट करें oven और 50 से 60 मिनट के लिए 200 डिग्री पर कन्वेक्शन मोड पे पका लें और आपकी ब्रेड तैयार हो जाएगी। बेहतरीन homemade bread तैयार हुई है। टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है और 100 परसेंट atta bread है, जबकि आप मार्केट से लेते हैं। तो atta bread में भी मैदा मिक्स होता है, इसमें ज़रा सा भी मैदा नहीं है। देखें कितनी सॉफ्ट सी और फ्लफ़ी ब्रेड तैयार हुई है। तो इस तरीके से homemade bread बनाएं। आप इसे चार से पाँच दिन तक आराम से रख सकते हैं। इसे बनाएं, खाएं और हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।